Hello friends, welcome back to my channel तो आज की वीडियो में मैं आपसे शेर करने वाला हूँ OnePlus के सबसे लेटेश्मार्फोन जो कि यह OnePlus का 70 उसकी पूरी डीटेल स्पेस्वेक्शन मैं आपसे शेर करूगा इस वीडियो में तो वीडियो के अट तो ज़रूर देखेगा पीछे में जो टेक्शर दिये गया है वो बहुत ही अमेजिंग और यूनीक दिये गया है बाकि जो पीछे में ट्रिपल कैमेरे का सेटप जो अरेंज किया गया है वो मेरे को परसनली बहुत ज़्यादा पसंद आया बाकि सामने डिस्प्ले की बात के लिए तो डिस्प्ले हमें देखने को मिल जाता है इसके डिस्प्ले की स्पेस्फेक्शन देखते हैं तो इसमें हमें देखने को मिलेगा 20 to 9 का aspect ratio में देखने को मिल जाता है और front में भी हमें glass देखने को मिल जाता है जो कि Corning Gorilla glass का protection देखने को मिल जाएगा तो front और back दोनों ही glass दिया हुआ है तो feel बहुत ही ज़्यादा premium हमें देखने को मिल जाता है बाकी अब हम इसके operating system की बात करें तो इसमें हमें देखने को मिल जाएगा तो यह बहुत ही कजब की बात है कि हमें latest Android हमें देखने को मिलता है Oxygen OS 10.0.3 के साथ में और बाकी अब हम इसके processor की बात करें तो processor यार बहुत ही कमाल का दिया हुआ है Snapdragon का सबसे latest processor 855 का प्लस दिया हुआ जो की रन करता है 7 nanometer beige और साथ में Android 640 GPU के साथ में आता है तो performance तो कमाल की एकदम outstanding performance हमें देखने को मिल जाएगी इस phone में बाकी अब हम इसके main camera की बात करें तो जो अब setup देख सकते है triple camera का वो तो सच में कमाल का दिया हुआ है setup तो इसमें हमें देखने को मिल जाएगा उसके साथ में 12MP का टेली फोर्ट देखने को मिल जाता है उसके साथ में 16MP का अल्टरा वाइड देखने को मिल जाता है तो camera के मामले तो सच में amazing दिया गया है, camera भी बहुत ही अच्छा दिया गया है साथ में अब हम बात करते हैं इसका जो और भी external features होगर दिया गया एक चीज इसमें नहीं है, जो कि आपका 3.5 mm jack इसमें missing है बाकी जो है hybrid slot, sim slot जो दिया गया है, वो भी hybrid slot दिया गया है type C charging हमें देखने को मिल जाती है, जो कि 30 watt का fast charge support देखने को मिल जाता है इस phone में बाकी एक चीज की main चीज है वो है इसकी battery जो battery हमें देखने को मिलती है, 3800 mAh की battery हमें देखने को मिलती है तो थोड़ा सा disappointing चीज है कि battery थोड़ी सी और जादा होती, near about 4500 mAh होती तो और भी जादा performance हमें वीजिंग देखने को मिल जाता है क्योंकि processor इतना heavy दिया हुआ, 855 plus का processor दिया हुआ है अगर gaming वगर करते हैं तो शायर थोड़ा सा lacking होगा battery के side में तो हम बात कर लेते हैं इसके phone के variant के तो इसमें हमें 2 variant देखने को मिल जाता है जो की आता 8GB RAM 128GB storage के साथ में जो इसकी pricing है 37,999 रूपीज और एक और variant आता हुआ आता 8GB RAM 256GB storage के साथ में वो आता है 39,999 रूपीज तो phone बहुत ही amazing सा दिया हुआ है और ये सारे phone जो है Amazon पे exclusively available है, हमें phone देखने को मिलते हैं तो phone बहुत ही amazing सा दिया हुआ है, बाकि performance बहुत ही amazing आमें देखने मिलेगे क्योंकि snapdragon का जो processor दिया गया है वो बहुत ही कमाल का performance देदेगा phone को बाकि आप बताएगा आपको कैसे लगे इसके specification, इसका क्या चीज़ आपको सबसे ज़्यादा पसंदा है तो नीचे comment section में आप अपना opinion शेर कर दिज़ेगा phone बहुत ही amazing है और वीडियो पसंद आई हो तो इसे like तो करी दिज़ेगा क्योंकि वीडियो पसंद आई गई होगी बाकि जो है चैनल पे नहीं है आप चैनल को subscribe कर लिज़ेगा प्रेस कर लिज़ेगा बेल अनको साथ ही वीडियो पसंद आई हो तो इसे like, share, comment सब कुछ करना मत भूलिएगा तो मिलता हूँ अगली वीडियो में आज के लिए धन्यवाद